यह सुथाना गाउं है और इस सुथाना गाउं की यह सर्विस रोड सर्विस रोड भी लबालब भरी हुई है और लोगों के घरों में पानी जैसे घुद्धी जाएगा लगभबुत लेवल पे यहां इस थोड़ी सी बरसाथ के बाद पानी बह रहा अब यह देखिए कि यह आफिर आई कि यह अगर आप देख पाएं तो मेरे कहां तक पानी है इस सर्विस रोड पर है यह स्थिती इसलिए आई कि यह बगल में आप धेर देख रहे हैं यह नाली है जिसका पता नहीं पड़ रहा है कि यह नाली है और यह नाली लबालब भरी हुई है क्योंकि जिन जिन लोगों को इसे साफ करना है वो इसे बार-बार कहने के बावजूद साफ नहीं करते हैं तो थोड़े सी बारी समय आज हम लोगों को इस इतने पानी में चलना पड़ रहा है तुद्धा नाली यह मैं उस नाली का हाल आपको दिखा रहा हूँ जिसको यदी साफ कर दिय होता तो पानी इस नाली से जा रहा है और चूकि वो नाली में से पानी नहीं जा रहा है वो लबालब भरी हुई है पहले से तो इसलिए हम लोगों को सडक पर पानी में चलना पड़ रहा है यह आप यहाँ पर देखें कि सडक का हाल यह है कि सडक के दो तिहाई हिस्से में पानी बह रहा है क्योंकि पानी को नालियों से जाना चाहिए नालियां साफ नहीं है तो लोगों को यदि कुछ दूर तक दिख जाए लोगों को ऑटो अगरा पकड़ने के लिए अपनी नौकरी पर जाने के लिए लगभग फुटपाथ के पास जाके उनको उसके लिए कोशि तो न केवल आपको अपने करतव्य करने की एक संतुष्टी प्राप्थ होगी बल्कि इस बात के तुम्हें पैसे मिल रहे हैं तुमको यह अहसान नहीं करोगी बहुत बहुत धाया